Ration card EKYC कर रहे हैं और आपका अंगूठा नहीं लग रहा। आप राशन कार्ड की EKYC करने गए, वहां पर आपने बायोमेट्रिक किया और आपका अंगूठा मशीन ने एक्सेप्ट नहीं किया, मशीन ने एरर दे दिया। अब आप EKYC कैसे करेंगे, आपका अंगूठा कैसे लगेगा? तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं छह विधि लेकर के आया हूं, मैं आपको सारी विधि बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको अंगूठा लगाना है। इन छह में से आप कोई भी विधि यूज कर सकते हैं या ये आप छह विधि की सारी विधि आप यूज कर सकते हैं और आप अंगूठा लगाएंगे तो मशीन एक बार में आपके अंगूठे को एक्सेप्ट कर लेगी। बस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से पूरा वीडियो देखिएगा और सारी विधि ध्यान से समझिएगा कैसे आपको अंगूठा लगाना है, क्या करना है, वो कौन सी Trick मैं लेके आया हूं जिससे एक बार में मशीन आपके अंगूठे को एक्सेप्ट कर लेगी। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं, सबसे पहली विधि मैं आपको बताऊं कि आपको सिर्फ अंगूठा ही नहीं लगाना है। जब आप EKYC करने जाएंगे तो वहां पर ज्यादातर लोग केवल अंगूठा लगा रहे हैं, अंगूठा एक्सेप्ट नहीं कर रहा तो बस चुपचाप घर चले आ रहे हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। जब आप अंगूठा लगाने जाएंगे, मशीन आपके अंगूठे को एक्सेप्ट नहीं कर रही तो आपके दोनों हाथ को मिलाकर दस उंगलियां होती हैं, आप दसों उंगलियों को लगाइए एक एक करके, कोई ना कोई उंगली मशीन एक्सेप्ट जरूर कर लेगी, आपका EKYC जरूर कंप्लीट हो जाएगा। यदि फिर भी आपका EKYC कंप्लीट नहीं हो रहा है तो मैं आपको इसकी दूसरी विधि बताने वाला हूं, उसको भी आप ध्यान से समझिएगा। और मैं आपको बता दूं कि आप घर बैठे भी EKYC कर सकते हैं। घर बैठकर आप अपने मोबाइल से ओटीपी के द्वारा EKYC कर सकते हैं। बस आपके आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए, तो आप घर पर बैठकर अपने मोबाइल से EKYC कैसे करेंगे वो मैंने विधि आपको अपने इसी YouTube channel में बताया है। आपको वो वीडियो मेरे इसी YouTube channel में मिल जाएगा, लेकिन मैंने अपने सारे वीडियो पब्लिक नहीं किए हैं। मैं अपने कुछ वीडियो प्राइवेसी लगाकर पोस्ट करता हूं, तो मेरे वो वीडियो वही लोग देख सकते हैं जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हो। यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके वो विधि देख लो कि आप अपने घर से अपने मोबाइल से ओटीपी के द्वारा कैसे EKYC कर सकते हैं। तो अब मैं आपको दूसरी विधि बताने जा रहा हूं कि यदि आपका अंगूठा नहीं लग रहा है तो आपको क्या करना है। तो इसमें आपको दूसरी विधि मैं आपको बता दूं, आपके जो दसों उंगलियां हैं उनको आपको ऐसे ऐसे अपने सर पर, जैसे आप इस फोटो में देख रहे हैं, इस तरीके से अपने सर में दो से तीन मिनट तक रगड़ना है। बायोमेट्रिक करने से पहले, अंगूठा लगाने से पहले, जब आपका EKYC करने का नंबर आए उससे दो तीन मिनट पहले आपको इसको बराबर बालों में रगड़ना है। आपके बालों में हल्का सा तेल होना चाहिए, बहुत ज्यादा तेल नहीं होना चाहिए। और इसको आप आराम से इस तरीके से अपने सर की मसाज करेंगे तो आपकी उंगलियां धीरे-धीरे नॉर्मल हो जाएंगी, मुलायम हो जाएंगे। उसके बाद आप बायोमेट्रिक करेंगे तो आपकी बायोमेट्रिक एक बार में मशीन एक्सेप्ट कर लेगी। तो इसकी आपको दूसरी विधि भी पता चल गई है। अब इसकी मैं आपको तीसरी विधि बताता हूं, तो तीसरी विधि भी ध्यान से समझिएगा। इसमें आपको क्या करना है, आपको अपने अंगूठे, अपनी उंगली का मिडिल, जब आप ई KYC करने जाएंगे तो आपको जो इसके उंगली और अंगूठे का जो पहला कोर होता है उसका मिडिल रखना है बायोमेट्रिक करते समय। कुछ लोग उंगली का स्टार्टिंग ऐसे रख देते हैं या अंगूठे का स्टार्टिंग रख देते हैं और उसके बाद मशीन एरर दे देती है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। ये आपके उंगलियों के बीच में ये जो गोल गोल निशान होता है, जैसा आप फोटो में देख पा रहे हैं, मैं आपको दिखा रहा हूं, इस निशान को आप उस मशीन के बायोमेट्रिक में एकदम बीचों बीच में रखेंगे। जब आप ऐसा करेंगे तो मशीन एक बार में आपके अंगूठे को एक्सेप्ट कर लेगी, मशीन एरर बिल्कुल भी नहीं देगी। तो अब से आप इसी तरीके से उंगलियां या अपने अंगूठे को लगाएंगे। इसके बाद इसकी मैं चौथी विधि आपको बता दूं, यदि आपका फिर भी अंगूठा नहीं लग रहा है तो अब आप ये चौथी विधि सीख लीजिए। इस विधि से आप अंगूठा लगाएंगे तो भी आपका अंगूठा लग जाएगा। तो जब आप अंगूठा या उंगली मशीन में आप रखेंगे, ई KYC आप करते समय आप मशीन के बायोमेट्रिक में आप जैसे उंगली या अंगूठा रखेंगे उस समय उस पे एक लाइट जलती है और आपको कब तक वो हाथ नहीं हटाना है जब तक कि वहां पर ई KYC करने वाला बंदा आपसे ना बोले कि अब आप अपना हाथ हटा लीजिए। क्योंकि ज्यादातर लोग क्या करते हैं कि लाइट जलती है और जैसे लाइट बंद होती बस हाथ हटा लेते हैं, उसके बाद मशीन एक्सेप्ट नहीं कर पाती और एरर दे देती है। तो वो कुछ सेकंड का जो अंतराल होता है वो आपका मिस हो जाएगा, फिर आपका बायोमेट्रिक नहीं हो पाएगा। तो आपको तब तक हाथ नहीं हटाना है जब तक कि वहां पर बायोमेट्रिक करने वाला बंदा आपसे ना कह दे कि अब आप हाथ हटा लीजिए, तब तक आपको वहां पर हाथ रख करके ही रखना है। इसके बाद इसकी पांचवी विधि ध्यान से समझिए। अब आपको क्या करना है, जो नारियल का तेल होता है उस नारियल के तेल को आपको अपने पूरे हाथ में अच्छे से लगाना है। सभी दसों उंगलियों में अच्छे से उस तेल को लगाना है और उस तेल को हाथ में तब तक रगड़ना है जब तक वो तेल सूख ना जाए। ऐसा नहीं कि पता लगा खूब सारा तेल लगा लिया और हाथ में रगड़ते हुए मशीन में रख दिया तो फिर वो बिल्कुल नहीं एक्सेप्ट करेगा। मैं आपको बता दूं, हाथ का तेल सूख जाना चाहिए, मतलब बायोमेट्रिक करने के लगभग 10-15 मिनट पहले आपको तेल लगाना है और बहुत अच्छे से हाथ की मसाज करते हुए उस तेल को सुखा देना है। उसके बाद आपको जो विधि मैंने जैसे बताया है कि किस तरीके से अंगूठा या उंगली रखना है, उस तरीके से आप अंगूठा या उंगली रखेंगे तो आपका ई KYC एक बार में मशीन एक्सेप्ट कर लेगी। इसके बाद भी यदि आपकी ई machine accept नहीं कर रही है तो आपको क्या करना है, फिर आप ध्यान से समझिए। इसके बाद यदि आपकी मशीन आपके ई KYC को एक्सेप्ट नहीं कर रही है तो आपका जो आधार कार्ड है उसका आपको बायोमेट्रिक अपडेट कराना पड़ेगा। बायोमेट्रिक अपडेट कराने के लिए आपको आधार कार्ड केंद्र जाना होगा, वहां पर आपको अपनी दसों उंगलियां लगाकर अपने बायोमेट्रिक को अपडेट कराना होगा। अब बहुत से लोग हमसे कमेंट करके पूछ रहे हैं, सर बायोमेट्रिक अपडेट कराने के बाद मुझे कौन सी उंगली लगानी है, कौन सा अंगूठा लगाना है जिससे मेरा ई KYC कंप्लीट हो जाए। तो मैं आपको बता दूं, जब आप बायोमेट्रिक कराने जाएंगे तो उस समय आपको एक पर्चा मिलेगा। उस पर्चे में कुछ इस तरीके का, जो मैं जैसा मैं इस फोटो में दिखा रहा हूं, इस तरीके से हाथ बना होगा और उसमें सभी उंगलियों में टिक का निशान या क्रॉस का निशान होगा। तो मैं आपको बता दूं कि जिस उंगली में टिक का निशान होगा, सही का निशान होगा, उस उंगली या उस अंगूठे को आप जब बायोमेट्रिक करते समय, मतलब राशन कार्ड का ई KYC करते समय लगाएंगे तो वो आपका ई KYC कंप्लीट हो जाएगा। मशीन आपके अंगूठे या आपकी उंगली को एक्सेप्ट कर लेगी। यदि उसके बाद भी आपका मशीन अंगूठा या उंगली एक्सेप्ट नहीं कर रही है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आप मेरी इस इंस्टा आईडी को फॉलो करके मैसेज करेंगे तो मैं आपके मैसेज का रिप्लाई करूंगा, आपकी हेल्प करूंगा। राशन कार्ड से रिलेटेड मैं जो भी वीडियो बना रहा हूं आप मेरे इसी यूट्यूब चैनल में देख सकते हैं, लेकिन आपको पता है मैं अपने सारे वीडियो पब्लिक नहीं करता हूं, कुछ वीडियो मैं प्राइवेसी लगाकर पोस्ट करता हूं, तो मेरे वो वीडियो वही लोग देख सकते हैं जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हो। और आप लोग किस किस राज्य से हैं हमें कमेंट करके बताइए। मैं यदि आपको टेक्निकल में कोई परेशानी हो रही है तो आप हमसे इंस्टा आईडी पर पूछ सकते हैं। इंस्टा आईडी को मेरे फॉलो करके आप मैसेज करेंगे तो मैं आपके मैसेज का रिप्लाई करूंगा। वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो, जिससे ये वीडियो यूट्यूब और लोगों तक पहुंचा सके तो और लोगों का भी फायदा हो सके। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए best of luck, good bye, धन्यवाद, जय हिंद।